तो दोस्तों, मध्य प्रदेश सरकार भी लेने जा रही है नौवीं ग्यारहवीं की तरह एक बड़ा फैसला, जहां दसवीं की परीक्षाएं भी अब आंतरिक मूल्यांकन के आधार पर करा सकता है। साथ में बारहवीं की परीक्षाएं भी, बोर्ड परीक्षाएं पर भी निर्णय लिया जा सकता है। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम संपूर्ण जानकारी को जानेंगे। आप वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिए। यदि चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को प्रेस कीजिए। चलिए अब हम खबर को विस्तार पूर्वक जानते हैं। दोस्तों, इस खबर को हम पीपल समाचार पत्र के माध्यम से आपको प्रस्तुत कर रहे हैं, जहां दिया गया है कि दसवीं कक्षा में भी हो सकता है इंटरनल असेसमेंट परीक्षा। तो दोस्तों, इसे हम डिटेल में जानेंगे। साथ में हम वीडियो के लास्ट में ये भी जानेंगे इंदर सिंह परमार ने क्या कहा है। तो जैसा कि दिया गया है कि मध्य प्रदेश में कोरोना के बढ़ते संक्रमण को देखते हुए दस बारह की परीक्षाएं स्थगित कर दी गई हैं। जिस हिसाब से संक्रमण बढ़ रहा है उसे देखते हुए आगे भी परीक्षा करना संभव नहीं दिख रहा है। बताया जाता है कि अब नौवीं व ग्यारहवीं की तरह ही दसवीं की भी इंटरनल असेसमेंट के आधार पर मूल्यांकन पर विचार किया जा रहा है। वहीं बारहवीं के ओपन बुक एग्जाम कराए जा सकते हैं। एमपी बोर्ड ने भी दसवीं और बारहवीं की परीक्षाएं स्थगित कर दी हैं। सी बी एस ई ने भी दसवीं की परीक्षाएं आंतरिक मूल्यांकन के आधार पर रिजल्ट देने के आदेश दिए हैं। इसी तर्ज पर मध्य प्रदेश में भी बोर्ड की परीक्षा दसवीं और बारहवीं के मूल्यांकन पर विचार किया जा रहा है। सूत्रों की माने तो स्कूल शिक्षा विभाग इस विभाग इस दिशा में काम कर रहा है। शीघ्र ही इस पर अंतिम फैसला लिया जाएगा। विभागीय सूत्रों के अनुसार दसवीं के छात्रों की परीक्षा परिणाम उनके अर्धवार्षिक परीक्षा के अंक एवं रिविजन टेस्ट के आधार पर तैयार किए जाएंगे। इस पर इस बारे में निजी स्कूल से भी जानकारी मांगी जा रही है। तो अब इंदर सिंह परमार ने इस पर क्या स्टेटमेंट दिया है, जो कि मध्य प्रदेश स्कूल राज्य शिक्षा मंत्री हैं। तो कोरोना संक्रमण के चलते सभी परीक्षा और रिजल्ट को लेकर के मंथन किया जा रहा है। फिलहाल कुछ फाइनल नहीं किया गया है, लेकिन जल्दी ही इस बारे में निर्णय लिया जाएगा। जो भी निर्णय होगा बच्चों की सुरक्षा के मद्देनजर किया जाएगा। तो दोस्तों, ऐसे लेटेस्ट अपडेट के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों आप घर पे रहिए, सेफ रहिए, सुरक्षित रहिए। जय हिंद, जय भारत।